नमस्कार, आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। कल नीतीश कुमार का एक बयान आया था कि अपने अधिकारियों को बोले थे कि 2023 में तैयारी कर ले, 2024 से पहले लोकसभा का चुनाव होगा। हमारे साथ बातचीत करने के लिए JDU के वरिष्ठ नेता राजीव रंजन जी। राजीव रंजन जी से जानेंगे इसको किस तरह से देख रहे हैं। सर, मुख्यमंत्री बोल रहे हैं चौबीस से पहले तेईस में चुनाव हो जाएगा लोकसभा को।
देखिए, उन्होंने जो आशंकाएं जाहिर की हैं वो बिल्कुल उनके अनुभव और उनके जो सूत्र हैं केंद्र और विभिन्न राज्यों में, उसके आधार पर ये बातें उन्होंने कही हैं। और विकास योजनाओं को लेकर के जो उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए, ये उनकी कार्यशैली का हिस्सा है। वो बराबर चाहते हैं कि चुनाव का असर योजनाओं पर नहीं पड़े, योजनाएं समय के पहले पूरी हो जाए। अब जहां तक समय के पहले चुनाव होने का सवाल है, तो इस तरह की खबरें देश के कई पत्र पत्रिकाओं में छपी हैं। भारतीय जनता पार्टी हताश है, बौखलाहट का की शिकार है। लगातार 19 से 23 के बीच में उन्हें छह राज्य गंवाने पड़े हैं और तेजी से गिरते ग्राफ ने एक बात और बता दिया है कि अब मोदी जी की स्वीकार्यता और जो उनकी ग्राह्यता है, जो उनका सिक्का जो जिस तरीके से चलता था, अब चलने नहीं जा रहा है। तो एक तरफ राज्यों का कमजोर नेतृत्व, दूसरी तरफ वायदों को पूरा नहीं करने के कारण जनता की नाराजगी, और तीसरी तरफ मोदी जी का जादू अब उस कदर बचा नहीं है। तो हालात बहुत बुरे हैं, इसलिए हर एक दिन उनके लिए भारी है। तो ये आशंकाएं बिल्कुल वाजिब हैं कि अपनी गिरती साख को देखते हुए वो कभी भी चुनाव करा सकते हैं।
तेईस जून को विपक्षी एकता की बैठक, चौबीस जून को राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के जेपी नड्डा का कार्यक्रम झंझारपुर में होने जा रहा है और उनतीस तारीख को केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah बिहार दौरे पर हैं, वो भी जमुई मुंगेर लोकसभा के लखीसराय में है, जहां से आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह आते हैं।
इस देश में जहाँ भी चुनाव होते हैं राजनीतिक दलों के नेता जाते हैं, इसमें अस्वाभाविक क्या है? लेकिन मुंगेर अभेद्य दुर्ग है। अब वहाँ Amit Shah जी की दाल गलने वाली नहीं है। चाहे जितने हथकंडे इस्तेमाल कर लें, वहाँ बड़े अंतर से हार के लिए उनके उम्मीदवार को तैयार रहना चाहिए। और जहाँ तक तेईस का सवाल है, तेईस तो इस देश की राजनीतिक दिशा तय करेगा। कौन से मुद्दे होंगे, किन सवालों पर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनेगा, आने वाले समय में देश की राजनीति में क्या कुछ रोड मैप हमारा होगा, ये सारे मसले यहाँ हल किए जाएंगे। और उसके बाद जो हाल के दिनों में भारतीय जनता पार्टी के हार के मुख्य जो आर्किटेक्ट हैं, जो शिल्पकार हैं Amit Shah जी और जेपी नड्डा जी, ये एक दिन बाद आए, चार दिन बाद आए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जितनी बार आएंगे भाजपा की मुश्किलें और बढ़ाएंगे।
चलिए, ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे JDU से वरिष्ठ नेता है राजीव रंजन। तमाम सवालों का जवाब दिया, तमाम खबरों के साथ बने रहे फर्स्ट बिहार से शैलेंद्र कुमार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.
बायोम जो है मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented rankers batch.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।